pm kisan samman nidhi yojana में अगली किस्त को लेकर किसानों के बहुत सारे सवाल हैं कि पीएम किसान योजना की अगली किस्त 10 अप्रैल को आने वाली थी, 15 अप्रैल को आएगी या फिर 20 अप्रैल को आएगी या फिर 25 अप्रैल को आएगी, क्या अप्रैल माह में अगली किस्त आएगी या फिर नहीं आएगी। और प्रधानमंत्री जी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर जो किसानों को लेकर एक ट्वीट किया है पीएम किसान योजना को लेकर, उस ट्वीट में क्या कुछ अगली किस्त को लेकर जानकारी दी है वो भी आपको इस वीडियो में बताऊँगा। और साथ में अगर आपने अभी तक ई के वाई सी नहीं कराई है या फिर आपने ई के वाई सी करा ली है तो क्या आपको ई के वाई सी के बिना अगली किस्त मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, सारा कुछ इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा जरूर देखना, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आपको पीएम किसान योजना से रिलेटेड पूरी जानकारी दी जाती है। तो किसान भाई, सबसे पहले हम बात करते हैं पीएम किसान योजना की अगली किस्त जो आपको मिलने वाली है वो आपको मिलेगी बिना ई के वाई सी मिलेगी या फिर ई के वाई सी वाले किसानों को ही मिलेगी। तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको मेन टॉपिक यहीं पर आपको मिल जाता है, आपके इसी सवाल का यहीं पर आपको जवाब मिल जाता है। पीएम किसान योजना की ई के वाई सी आपको सी एस सेंटर में करवानी होगी, बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन ये तो सही है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं deadline e K Y C for are beneficiary has been extension इकतीस मई दो हज़ार बाईस है, यानी इकतीस मई तक ई के वाई सी की लास्ट डेट रखी गई है। और पीएम किसान योजना की अगली किस्त यानी बहुत सारे किसानों की जो ग्यारहवीं किस्त आने वाली है वो इकतीस मई से पहले पहले आपके बैंक खाते में आ जाएगी। यहाँ पर मैं आपको बता दूं पीएम किसान योजना की ई के वाई सी के बिना ही आपको अगली किस्त मिलने वाली है। ये आपको क्लियरली बता देता हूं, इसमें आपको कोई भी इशू नहीं होगा ई के वाई सी को लेकर। ई के वाई सी की मान्यता अगली किस्त के लिए फिर से समाप्त हो चुकी है। जैसे पिछली बार दिसंबर में जब पीएम किसान योजना की ई के वाई सी स्टार्ट हुई थी उस समय बताया जा रहा था कि आपको ई के वाई सी के बिना किस्त नहीं मिलेगी, लेकिन आपको किस्त मिल चुकी थी। लेकिन इस बार भी आपको ई के वाई सी के बिना ही किस्त मिलने वाली है, क्योंकि ई के वाई सी की लास्ट डेट अभी बहुत ज़्यादा दूर है और आपको अगली किस्त जल्दी मिलने वाली है, तो आपको बिना ई के वाई सी किस्त मिलने वाली है। अब हम बात करते हैं माननीय प्रधानमंत्री जी ने पीएम किसान योजना की अगली किस्त को लेकर क्या कुछ अपडेट जारी किया है, किसानों को लेकर क्या कुछ अपडेट जारी किया है। हम माननीय प्रधानमंत्री जी का ट्विटर हैंडल ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ देर पहले का ही ट्वीट है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने ट्वीट करके किसानों के लिए कहा है, हमारे किसान भाई बहनों प्रदेश को गर्व है, जे जितना सशक्त होंगे नया भारत उतना ही समृद्ध होगा। मुझे खुशी है कि पीएम किसान सम्मान निधि और कर से जुड़ी अन्य सभी योजनाएं देश के करोड़ों किसानों को नई ताकत दे रही है। और यहाँ पर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को लेकर बताया गया कि किसान की मेहनत को दे रही एक मजबूत आधार पीएम किसान सम्मान निधि योजना की हर एक किस्त है। ग्यारह पॉइंट तीन करोड़ किसानों के खातों में एक पॉइंट आठ दो लाख करोड़ रुपए सीधे पहुंचते हैं किसानों के खातों में पीएम किसान योजना के तहत। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छः हज़ार रुपये किस्त और सालाना दो दो हज़ार रुपये करके चार महीने के अंतराल से जो तीन किस्तें दी जाती है उनके बारे में बताया है। और यहाँ पर आप पूरा ट्वीट है वो पढ़ सकते हैं। यहाँ पर प्रधानमंत्री जी ने जानकारी है अपने सोशल मीडिया पर हैंडल पर शेयर की है, लेकिन यहाँ पर अगली किस्त की डेट को लेकर यहाँ पर बिल्कुल भी जिक्र नहीं किया। अगर आप इंतजार कर रहे थे कि अगली किस्त इसी महीने मिलने वाली है तो यहाँ पर कोई भी प्रधानमंत्री जी ने अपने ट्वीट पर है वो डेट घोषित नहीं की है। सोशल मीडिया पर आपको बहुत सारी जानकारी मिल जाती है कि इतनी तारीख को प्रधानमंत्री जी ने ट्वीट करके अगली किस्त की घोषणा की है, लेकिन यहाँ पर ट्विटर हैंडल पर अभी तक कोई भी डेट हो फिक्स नहीं की गई अगली किस्त को लेकर। अब हम बात करते हैं अगली किस्त कब मिलने वाली है। अगर आप एक लाभार्थी किसान अगर आप इंतजार कर रहे हैं तो आपको अगली किस्त कब मिलेगी। इसके लिए हम चलते हैं पीएम किसान योजना की बेनिफिशियरी स्टेटस में। वहाँ पर मैं आपको live proof step by step बताऊंगा आप किस तरह से चेक कर सकते हैं आपको पैसा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर हम P M Kisan G O V dot in के पोर्टल पर आ चुके हैं। इसके लिए आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा। यहाँ पर आपको बेनिफिशियरी स्टेटस ओपन करना होगा। जैसा कि यहाँ पर मैं बेनिफिशियरी स्टेटस वाले पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको पीएम किसान योजना की अगली किस्त को लेकर बहुत बड़ी जानकारी मिल जाती है अगर आप यहाँ पर चेक कर लेते हैं आधार नंबर डालकर। तो यहाँ पर मैं किसान की डाटा ओपन कर लेता हूँ और डाटा ओपन होने के बाद इस किसान को अभी तक नौ इंस्टॉलमेंट मिले हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और दसवें इंस्टॉलमेंट की जगह R F T signed by state for tenth installment दिखा रखा है। अगर आपके इसी प्रकार R F T signed by state दिखा रहा है तो आपको अगली किस्त जल्दी मिलने वाली है, यानी ज़रूरी मिलेगी, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अगर आपकी आर एफ टी शो कर रहा है। या फिर अगर आपकी यहाँ पर कुछ भी शो नहीं कर रहा है या फिर कोई प्रॉब्लम है आपकी फॉर्म में तो यहाँ पर आपके आर एफ टी शो नहीं करेगा तो आपको किस्त नहीं मिलेगी। और अगर आपके वेटिंग फॉर अप्रूवल लगा है तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा, आपको लेट किस्त मिलेगी। लेकिन जिनकी आर एफ टी लिखा है उनको सबसे पहले किस्त मिलने वाली है। और अब हम बात करते हैं पीएम किसान योजना की जो दो हज़ार इक्कीस में अप्रैल माह में जो किस्त मिली थी वो कितनी तारीख को मिली थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पीएम किसान योजना में दो हज़ार इक्कीस को जो किस्त मिली थी वो यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह मई दो हज़ार इक्कीस को मिली थी, यानी अप्रैल माह में किस्त नहीं मिली थी। पिछली बार जो किस्त मिली थी वो अप्रैल माह में नहीं बल्कि मई माह में मिली थी। तो इसी से आप उम्मीद लगा सकते हैं कि इस बार जो पीएम किसान योजना की अगली किस्त मिलने वाली है वो या तो अप्रैल लास्ट तक मिलेगी या फिर आपको मई माह में मिलने वाली है, क्योंकि इसी प्रकार पीएम किसान योजना का प्रोसेस रहता है। जो पिछली बार किया गया था उसी प्रकार इस बार भी हो सकता है कि आपको मई माह में किस्त मिले या फिर अप्रैल लास्ट तक आपको मिल सकती है। लेकिन आगे आने वाले पाँच या दस दिन के अंदर आपको किस्त नहीं मिलेगी। उससे पहले यहाँ पर आपको नोटिस जारी कर दिया जाता है प्रधानमंत्री जी के शेड्यूल में या फिर पीएम किसान के पोर्टल पर। उस समय आपको वीडियो बनाकर अपडेट दे दूंगा। तब तक आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। धन्यवाद किसान भाई, मिलते हैं अगले वीडियो में।